Hello friends, this is Bhavna here, welcome to Let's Crack. तो कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। जिनका सीटेट रह रहा है उनकी तैयारी अच्छी से चल रही होगी, क्योंकि सीटेट में का मैंने सारा सिलेबस कराया हुआ है। अगर आप रिवीजन करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, सारी प्लेलिस्ट बनी हुई है, ठीक है। बाकी जितना आपने पढ़ा है ठीक पढ़ा है, उसे ही प्रैक्टिस करते रहिए, पेपर अच्छा जाएगा, ठीक है। जो UPTET की तैयारी करना चाह रहे हैं, करने वाले हैं, उनके लिए मैंने सीरीज स्टार्ट कर दी है। क्वेश्चंस की प्रैक्टिस भी हम करते रहेंगे। जो भी टॉपिक मैं कंप्लीट कराऊंगी सभी के क्वेश्चन प्रैक्टिस कराऊंगी, ठीक है। तो ग्रोथ एंड डेवलपमेंट हम कंप्लीट कर चुके हैं 3 पार्ट में। लर्निंग थ्योरीज हमने कल स्टार्ट कर दी है, तो आज उसका सेकंड पार्ट है। ये काफ़ी बड़ा टॉपिक है लर्निंग थ्योरीज, क्योंकि इसके अंदर बहुत सारी थ्योरी है। पैवलोव है, स्किनर है, थॉर्नडाइक है, तो बहुत सारी थ्योरीज हैं, तो 3-4 पार्ट में ही आएगी, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। अगर आप चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें let's crack को। यहाँ पे UPTET की क्लासेस चल ही रही हैं। बाकी अगर आप बीएड कर रहे हैं या बीटीसी कर रहे हैं या कोई भी टीचिंग ट्रेनिंग कोर्स कर रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लें कॉलेज विद भावना को, क्योंकि यहाँ भी डेली क्लासेस हो रही हैं, ठीक है। 1-2 दिन बीच में छूट जाता है, ठीक है। तो ये कुछ सोशल मीडिया हैंडल है, ये तो आपको पता है ही। इंस्टाग्राम पे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। कोई भी अगर आपको मैसेजेस कुछ भी पूछना हो, कोई भी बात करनी हो, ठीक है। और ये मेरा फेसबुक आईडी है और ये फेसबुक पेज है जहां आपको टीचिंग रिलेटेड कंटेंट मिलेगा, ठीक है। टेलीग्राम पे अगर आप पीडीएफ के फॉर्म में पढ़ना चाहते हैं कंटेंट को तो टेलीग्राम पे फॉलो कर लें। बाकी यूट्यूब पे तो आप सब हैं ही, अगर नहीं सब्सक्राइब कर रखा है तो कर लें, ठीक है। बाकी शेयर भी कर दिया करें। तो हम लर्निंग के बारे में पढ़ रहे थे, हमने पढ़ लिया था कि लर्निंग क्या होती है, ये डेफिनेशंस जो दी हैं कल की वीडियो में हमने कर लिया था, कैरेक्टरिस्टिक कर चुके थे हम, स्टेप्स कर चुके थे जो कि मिलर ने दिए हैं, ठीक है। कुछ फैक्टर्स हैं जो अफेक्ट करते हैं लर्निंग को, ये भी हमने कंप्लीट कर लिया है, क्योंकि ये पूछा जाता है UPTET में, ठीक है। बाकी अदर टेट में जैसे कि रीट वगैरह में भी पूछ लेता है। जो रीट है, UPTET है, इनकी जो थ्योरी है लगभग सेम है, लगभग क्या मोस्टली सेम ही है। इस तरह के क्वेश्चन रीट में आते हैं, इस तरह के ही UPTET में आते हैं, ठीक है। तो आपकी तैयारी अच्छी हो जाएगी क्योंकि मैं रीट के भी क्वेश्चन इसमें डाल दूंगी, ठीक है। तो आज हम करने वाले हैं थॉर्नडाइक की थ्योरी को। Thorndike trial and error theory, नाम तो आपने सुना ही होगा। थॉर्नडाइक का परीक्षण और त्रुटि सिद्धांत, जिनकी फर्स्ट ईयर है उन्होंने नहीं सुना होगा नाम, पर कोई बात नहीं, अब सुन लेंगे, ठीक है। तो थॉर्नडाइक ने एक एक्सपेरिमेंट किया था। एक्सपेरिमेंट किस पे किया था? बिल्ली पे किया था, चूहे पे किया था और मुर्गी पे किया था, इन तीन पे किया था। लेकिन सबसे ज्यादा जो फेमस है वो बिल्ली का एक्सपेरिमेंट है, ठीक है। थॉर्नडाइक कौन थे? एक साइकोलॉजिस्ट थे जिन्होंने थ्योरी दी है ट्रायल एंड एरर थ्योरी। इनकी थ्योरी को जाना जाता है परीक्षण और त्रुटि सिद्धांत के नाम से, ठीक है। इन्होंने एक्सपेरिमेंट किया, बिल्ली पे एक्सपेरिमेंट किया, चूहे पे एक्सपेरिमेंट किया और मुर्गियों पे एक्सपेरिमेंट किया। लेकिन सबसे ज़्यादा जो फेमस इनका एक्सपेरिमेंट रहा वो रहा बिल्ली का जी। तो हम बिल्ली का ही पढ़ते हैं, कैट का ही पढ़ते हैं और यही पूछा जाता है, ठीक है।
तो क्या किया थॉर्नडाइक ने, एक क्या है एक्सपेरिमेंट किया बिल्ली पे। एक भूखी बिल्ली को क्या है एक बॉक्स में बंद कर दिया और बाहर क्या है मछली रख दी एक छोटे से डिब्बे में उसे खाने के लिए, ठीक है, और बिल्ली को क्या है अंदर बंद कर दिया। तो इस तरह से पूरा एक्सपेरिमेंट उसने डिजाइन किया। तो इसी के बारे में हम सारा पढ़ेंगे कि बिल्ली को फिर वो मछली कैसे खाने को मिली। देखो फोटो के फॉर्म में आप देख सकते हैं कि यहाँ पे बिल्ली है, बिल्ली को एक बॉक्स में बंद कर दिया जो कि एक जेल की तरह थी, ठीक है। बाहर बॉक्स रख दिया, इसमें मछली रख दी गई है। तो बिल्ली को, भूखी बिल्ली को अंदर रख दिया, तो बिल्ली क्या है बार बार ट्राई कर रही है। तो इसी की वजह से नाम क्या पड़ा, ट्रायल एंड एरर थ्योरी। यानी बिल्ली बार बार ट्राई करती है, कभी फुदकती है, कभी इधर जाती है, कभी उधर जाती है, पूरे जाल को हिलाती है, लेकिन बिल्ली को मछली नहीं मिलती है। बिल्ली कई दफा ट्राई करती है लेकिन बिल्ली के हाथ मछली नहीं लगती है। लेकिन क्या होता है, बिल्ली फुदकती रहती है, इधर उधर करती रहती रहती है, लेकिन रैंडम उसका पैर क्या है लीवर पे पड़ जाता है। लीवर यानी जो उसे खोलने का बटन होता है, ठीक है, जो भी उसने पूरा बनाया है ये स्ट्रक्चर, तो रैंडम उसका पैर क्या है लीवर पे पड़ जाता है, ठीक है, LEVER होगा, ठीक है, लीवर पे पड़ जाता है और क्या है बॉक्स खुल जाता है और बिल्ली मछली को खा जाती है। जब ये एक्सपेरिमेंट दोबारा से करते हैं तो बिल्ली को जैसे दोबारा बंद करते हैं तो जितना टाइम बिल्ली को पहले लगा था इतना दूसरी बार में नहीं लगा। दूसरी बार तो बिल्ली जान गई कि भैया लीवर पे पैर जाएगा और खाना मिल जाएगा, तो बिल्ली को क्या है अगली बार में कम टाइम लगा, लेकिन उसने ट्राई कर करके क्या है खाना पा लिया। तो इसी के ऊपर सारा जितना भी ये थ्योरी है सारी इसी के ऊपर डिपेंड है, ठीक है। तो इसका नाम पड़ा ट्रायल एंड एरर थ्योरी, यानी परीक्षण और त्रुटि का सिद्धांत। जितने ज्यादा उसने ट्राई करे उतना ही जाके फिर लास्ट में उसे खाना मिल गया, ठीक है। तो एरर्स भी करे, गलतियां करी, कभी इधर फुदगी कभी उधर फुदगी, ठीक है। तो इसी के बेस पे क्या है, इसी के ही बेस पे इन्होंने बहुत सारे क्या है प्रिंसिपल दिए, जिसमें से कुछ प्रिंसिपल जो हैं फेमस हैं जिन्हें प्राइमरी लॉज कहा गया है, कुछ प्रिंसिपल हैं जिन्हें सेकेंडरी लॉज कहा गया है, ठीक है। तो पढ़ते हैं इनके बारे में भी। फर्स्ट जो है प्राइमरी लॉज ऑफ लर्निंग, यानी सीखने के प्राथमिक नियम। फर्स्ट जो नियम है लॉ ऑफ रेडीनेस। ये तीनों काफी पूछे जाते हैं, दे देगा क्वेश्चन में चार दे देगा कि पूछ लेगा इनमें से प्राइमरी कौन सा है या फिर इनमें से प्राइमरी कौन सा नहीं है, तो इस तरह से पूछ लेता है UPTET में, ठीक है। प्राइमरी तीन लॉ दिए हैं इन्होंने। फर्स्ट है लॉ ऑफ रेडीनेस, नाम से ही पता चल रहा है तत्परता का नियम या तैयारी का नियम। क्या होता है, Readiness means a preparation of action, यानी तत्परता का क्या अर्थ है, कार्रवाई की तैयारी। यदि कोई सीखने के लिए तैयार नहीं है तो उसमें सीखने की स्वतः ही नहीं डाला जा सकता। भाई जैसे कि कोई सीखने के लिए तैयार नहीं है, कोई सीखने के लिए रेडी नहीं है, तो तुम उसे जबरदस्ती थोड़ी ना सिखाओगे कि भाई सीख, भाई सीख ले, हैं। जैसे कि आप हैं, आप पढ़ने के लिए रेडी हैं, क्यों? क्योंकि आपको पता है कि भैया UPTET देना है, फिर सुपर टेट आएगा तो उसमें हमें बैठना है, ठीक है। तो आप क्या हैं, रेडी हैं। और अगर कितनी भी कोशिश कर लो, अगर आप रेडी नहीं हैं पढ़ने के लिए, आपने मन ही बना लिया कि भैया मैं नहीं देने वाला पेपर वेपर, तो आपको कितना भी ज़बरदस्ती बोल दिया जाए पढ़ ले या फिर वीडियोज़ भेज दी जाए तो आप नहीं पढ़ेंगे अगर आप रेडी नहीं हैं पढ़ने के लिए, ठीक है। तो ये क्या है, लॉ ऑफ रेडीनेस। अगर आप पढ़ने के लिए रेडी हैं तो ही आप पढ़ पाएंगे, अगर आप रेडी नहीं हैं तो कितनी भी ज़बरदस्ती कर लें आपके साथ, आप नहीं पढ़ेंगे, ठीक है। तो ये क्या है, फर्स्ट नियम है लॉ ऑफ रेडीनेस, तत्परता का नियम या तैयारी का नियम, ठीक है, समझ आया। फिर सेकंड है लॉ ऑफ एक्सरसाइज और प्रैक्टिस। क्या है, व्यायाम या अभ्यास का नियम। व्यायाम यानी वो वाली एक्सरसाइज नहीं, practice, practice makes a man perfect, जो हम पढ़ते आ रहे हैं हमेशा से, हमने यही पढ़ा है छोटेपन से, practice makes a man perfect, ठीक है। ये तो सभी ने सुना होगा, तो इसी के बेस्ड है ये। क्या है, लॉ ऑफ एक्सरसाइज, यानी जितनी ज़्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे उतनी ज़्यादा आपकी चीज़ें स्ट्रॉन्ग होंगी। जैसे कि आप कोई भी चीज़ है बार बार अगर उसे रिवाइज कर रहे हैं, पढ़ रहे हैं, जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस कर रहे हैं चीज़ें उतनी ही स्ट्रॉन्ग होती चली जाती हैं और ज़्यादा लंबे समय तक रुकती हैं। जैसे कि बहुत बार कहा जाता है कि पढ़ने से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है रिवीजन करना। जितना आपने पढ़ लिया है उसका रिवीजन अगर आप टाइम टू टाइम कर रहे हैं तो वो चीज़ें लंबे समय तक आपके दिमाग में रुकती हैं। तो क्या है, जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे उतनी ज़्यादा आप परफेक्ट बनेंगे, ठीक है। पढ़ सकते हैं, पढ़ने के लिए रखा है मैंने। यह प्रयोग या समस्या का नियम है। इसका अर्थ है कि ड्रिल या अभ्यास सीखने की दक्षता और स्थायित्व को बढ़ाने में मदद करता है, ठीक है। यानी आप क्या है, बिल्कुल मास्टरी कर लेते हैं अगर चीज़ों पे बराबर प्रैक्टिस करते रहें, एक्सरसाइज करते रहें, ठीक है। थर्ड जो है, थर्ड है लॉ ऑफ इफेक्ट। क्या है, थर्ड है लॉ ऑफ इफेक्ट, यानी क्या है भाई, इफेक्ट पॉजिटिव भी हो सकता है और नेगेटिव भी हो सकता है, है ना। कोई भी हमारे ऊपर है, हमें कोई बातें कोई कह रहा है तो हमारे ऊपर पॉजिटिव इफेक्ट भी हो सकता है उसका और नेगेटिव इफेक्ट भी हो सकता है, ठीक है। जैसे कि आप पेपर दे रहे हैं <clears throat> और आपके अच्छे नंबर आ रहे हैं तो क्या है, आपके ऊपर पॉजिटिव इफेक्ट पड़ेगा, आप क्या है, खुश होंगे, सेटिस्फाई होंगे, आपकी लर्निंग और मजबूत होगी, आपके कनेक्शन और मजबूत होंगे कि भैया मैं तो आगे और पढ़ूंगा, इतना अच्छा रिजल्ट आया है। और अगर आप पढ़ रहे हैं और आपके नंबर अच्छे नहीं आ रहे हैं तो आप क्या है, उससे सेटिस्फाई नहीं होंगे, आप डिससेटिस्फाई हो जाएंगे, आपके अंदर एनोयंस आएगा, आपकी लर्निंग कमज़ोर हो जाएगी, आपका मनोबल टूट जाएगा कि भैया मैं आगे पढ़ाई नहीं कर रहा, बस मैंने बीएड कर ली और जय श्री राम, ठीक है, मैं आगे पढ़ाई नहीं करूँगा। तो ये क्या है, प्रभाव का नियम, ये नेगेटिव भी हो सकता है और पॉजिटिव भी हो सकता है, ठीक है। तो ये तीन नियम हुए। फर्स्ट क्या है, लॉ ऑफ रेडीनेस, यानी पढ़ने के लिए तैयार होने चाहिए या कोई किसी भी काम करने के लिए कोई रेडी होना चाहिए, जब भी वो कर पाता है। लॉ ऑफ एक्सरसाइज, जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे उतना ही अच्छे से आप सीखेंगे, ठीक है। Practice makes a man perfect. Law of effect, यानी इफेक्ट पॉजिटिव भी हो सकता है और नेगेटिव भी हो सकता है। अगर पॉजिटिव है तो आपकी लर्निंग क्या, आपका कनेक्शन मजबूत होगा, और अगर नेगेटिव है तो आपका कनेक्शन मजबूत नहीं होगा, वो वीक हो जाएगा, ठीक है।
फिर है कुछ सेकेंडरी लॉज, इतने सारे सेकेंडरी लॉज हैं। अब देखो आपको ये नाम ध्यान रखने हैं क्योंकि क्वेश्चन में क्या है, एक डाल देगा इनमें से पूछ लेगा कि कौन सा सेकेंडरी लॉ है। इनके डीप नहीं पूछता है किसी भी पेपर में, बस इनके नाम पूछे जाते हैं, ठीक है। तो डीप नहीं पूछता है, अगर पूछेगा डीप तो सिर्फ इस वाले लॉ को पूछ सकता है, लॉ ऑफ मल्टीपल रेस्पॉन्स, ठीक है। तो फर्स्ट क्या है, लॉ ऑफ प्राइमेसी यानी प्रधानता का नियम। देखो जैसे कि आप UPTET की तैयारी शुरू कर रहे हैं या आप किसी भी पेपर के लिए पढ़ रहे हैं या कुछ भी चीज़ आप पढ़ रहे हैं, अगर आप स्टार्टिंग में कुछ चीज़ पढ़ रहे हैं तो आप पूरे मन से पढ़ते हैं। जैसे कि आपने CTET की तैयारी की होगी, जिसने पहली बार की है वो क्या है, बिल्कुल अच्छे मन से तैयारी करता है, ठीक है, स्टार्टिंग में पूरे एफर्ट्स लगाता है, ठीक है। तो ये है लॉ ऑफ प्राइमेसी यानी प्रधानता का नियम। स्टार्टिंग में तैयारी सब अच्छी करते हैं, स्टार्टिंग में एफर्ट्स सब अच्छे लगाते हैं, ठीक है। सेकेंड है लॉ ऑफ रिसेंसी यानी नवीनता का नियम। ये क्या है, जैसे कि हम रिसेंट में कोई भी काम हुआ तो हमें ज़्यादा याद रहता है। जैसे कि शादी के ऊपर ही बात कर लेते हैं, भाई किसी की शादी 10 दिन पहले ही हुई हुई हो, आपके फ्रेंड हो, रिलेटिव हो, कोई भी हो, तो आपके माइंड में वो बात रहेगी कि भाई रिसेंट में उसकी शादी हुई है, है ना। और किसी की शादी 1 साल पहले, 2 साल पहले हुई हो तो याद रहेगा? यही नहीं याद रहेगा कौन से महीने में हुई थी। तो जो चीज़ें रिसेंट की होती हैं वो माइंड में ज़्यादा देर तक स्टे करती हैं। जैसे कि हमारे पेपर होते हैं, जैसे बीएड है, बीए है, बीएससी है, तो क्या करते हैं भाई, आपने पूरा सिलेबस पढ़ लिया एक महीने पहले, ठीक है, एक महीने पहले सारा कंप्लीट करके बैठ गए और पेपर से एक महीने पहले आपने कुछ नहीं पढ़ा उस पूरे महीने में, तो क्या आपके पेपर अच्छे जाएंगे? नहीं जाएंगे ना। तो जितना ज़्यादा रिसेंट में पढ़ेंगे उतना ही ज़्यादा आपके दिमाग में चीज़ें रहेंगी। या पेपर के बाहर खड़े होके भी लोग क्वेश्चन पेपर पढ़ते हैं कि भैया ये वाली हेडिंग हो गई, ये हो गई, ये हो गई। क्यों पढ़ते हैं? क्योंकि रिसेंट में जितना पढ़ेंगे उतना ही आपको ध्यान रहेगा, ठीक है। तो ये हुआ लॉ ऑफ रिसेंसी यानी नवीनता का नियम, ठीक है, क्लियर है। थर्ड है law of intensity of stimulus यानी उत्तेजना की तीव्रता का नियम। जैसे कि जितनी ज़्यादा आपकी इंटेंसिटी होगी, जितना अच्छा आपका स्टिमुलस होगा, उतना ही अच्छा आप सीखेंगे। जैसे कि कुछ भी आप पढ़ाई कर रहे हैं, कोई भी पेपर आप देने जा रहे हैं, तो जितना ज़्यादा आपके अंदर उत्साह होगा, जोश होगा कि भैया मैं तो इस पेपर को फोड़ दूंगा पूरा, तो उतनी अच्छी आप तैयारी करेंगे, उतनी अच्छी आपकी लर्निंग होगी, ठीक है। और जितने ज़्यादा आप डाउन होंगे कि मन में सोच लेंगे कि भाई मैं नहीं दे सकता इस पेपर को, मेरे से नहीं हो गई है, है ना, तो क्या है, उतनी आपकी लर्निंग वीक होगी। यानी जितना अच्छा स्टिमुलस होगा उतनी अच्छी आपकी लर्निंग होगी, जितना आपके अंदर उत्साह होगा, ठीक है। तो ये हुआ law of intensity of stimulus. फिर है लॉ ऑफ मल्टीपल रेस्पॉन्स यानी एकाधिक प्रतिक्रिया का नियम। कोई भी सिचुएशन हो, आप क्या है उसमें मल्टीपल रेस्पॉन्स लगाते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा तरीके लगाते हैं किसी भी प्रॉब्लम को खोजने के लिए, ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा रेस्पॉन्ड करते हैं, ठीक है। फिर है लॉ ऑफ सेट और एटीट्यूड, यानी सेट यानी मेंटल सेट है, लॉ ऑफ मेंटल सेट, इसका पूरा नाम क्या है, लॉ ऑफ मेंटल सेट।
अब क्या है भाई, जैसे कि आपका पेपर है, आपने अपना मेंटली सेट कर लिया, अपना दिमाग सेट कर लिया कि इस पेपर में ना मैं 130 ऐसे ही ले आऊँगा, तो आप क्या है उसे कर सकते हैं। आपके दिमाग में मेंटली सेट होगा तो आप उसे करने के लिए बहुत ज़्यादा उत्सुक रहेंगे, बहुत ज़्यादा तैयार रहेंगे। लेकिन अगर आपने अपने दिमाग में ठान लिया कि ये पेपर इतना टफ है कि मैं तो इसे हिला भी नहीं सकता, पेपर की ना मुझसे cdp होएगी, cdp मुझे समझ नहीं आती है, ना मुझसे EVS होगी, इंग्लिश तो मैंने कभी बचपन में पढ़ी थी तो EVS भी इंग्लिश भी नहीं होगी, तो क्या है आपका मेंटल सेट हो गया, आप उस पेपर को कभी पास नहीं कर सकते। ठीक है, तो ये क्या है लॉ ऑफ सेट और एटीट्यूड, यानी क्या है सेट या एटीट्यूड का नियम, हिंदी में पता नहीं क्या बोलते होंगे इसे, अभिवृत्ति शायद। क्या है लॉ ऑफ एनालॉगी और सिमिलैरिटी, यानी समानता का नियम। क्या है, जब कोई भी समस्या को क्या है पुराने तरीके से ही सोल्व करें, या फिर पुराने तरीके से ही, जैसे कि हम बच्चों को पढ़ाते हैं एनसीएफ में क्या कहते हैं कि हम बच्चे की रियल लाइफ से जोड़ते हैं चीज़ों को, जो उसका पूर्व ज्ञान है उसे नए ज्ञान के साथ जोड़ते हैं। तो क्या है पुरानी चीज़ों से ही नया सॉल्यूशन निकालना, तो ये क्या कहलाता है लॉ ऑफ एनालॉगी और सिमिलैरिटी। फिर है लॉ ऑफ एसोसिएटिव शिफ्टिंग, यानी साहचर्य स्थानांतरण का नियम। इसका क्या मतलब है, नाम से पता चल रहा है एसोसिएटिव शिफ्टिंग, यानी शिफ्ट हो रही है, जैसे कि चीज़ों के क्या है आर्टिफिशियल चीज़ों से रिएक्शन देना आर्टिफिशियल चीज़ों पे, जैसे कि फ़ोटो से बात करना। कोई क्या करते हैं, लड़के हों लड़की हों बच्चे हों, फ़ोटो से बात करते रहते हैं, यानी आर्टिफिशियल चीज़ों से बात करना। लड़कियां क्या करती हैं, टेडी बियर से बात करना। तो ये क्या है लॉ ऑफ एसोसिएटिव शिफ्टिंग, यानी साहचर्य स्थानांतरण का नियम। लॉ ऑफ पार्शियल एक्टिविटी और प्री पोटेंशियल, यानी आंशिक गतिविधि या पूर्व क्षमता का नियम। जैसे कि हम कोई भी चैप्टर पढ़ते हैं तो हम क्या करते हैं उसमें से मेन मेन पॉइंट निकाल लेते हैं, यानी मुख्य बातें निकाल लेते हैं, यानी मुख्य बातें पहले और कम महत्वपूर्ण बातें बाद में। ठीक है, देख लेते हैं कि मेन मेन पॉइंट इसमें से क्या है। तो ये हुआ लॉ ऑफ पार्शियल एक्टिविटी। तो ये कुछ लॉ हैं, कितने हो गए, 8 ऐसा है, 2 3 4 5 6 7 8, 8 नियम है। तो ये 8 के 8 आपको याद रहने चाहिए, 8 के 8 के नाम याद रहने चाहिए बस दिमाग में, क्योंकि इनके अंदर से क्वेश्चन नहीं पूछता है, सिर्फ क्या है नाम पूछता है इनके। तो ये 8 के 8 आपके माइंड में याद होने चाहिए। फर्स्ट है law of primacy, recency, intensity of stimulus, multiple response, law of mental set और एटीट्यूड, लॉ ऑफ एनालॉगी और similarity, law of associative shifting, law of partial activity और प्री पोटेंशी। तो ये आपको ध्यान में रहने चाहिए। तो ये हुई आज की बात, अभी तो आगे भी बच रहा है, थोड़ा सा इसका कंक्लूजन देख लेते हैं कि क्या कंक्लूजन है। भाई जो ट्रायल एंड थोड़ा सा ब्लर हो रहा होगा, शायद आपको दिख नहीं रहा होगा, तो कोशिश करिएगा, मैं बता दूंगी, लेकिन मैं बोल के तो बता ही रही हूँ। ये मैंने स्लाइड रखी है, यानी जो ये सिद्धांत है ट्रायल एंड एरर लर्निंग जो है, ये एक ऑर्गेनिज्म के ऊपर है, यानी बिल्ली के ऊपर है। तो बिल्ली क्या है, चीज़ों के अटेम्प्ट करती है, बार बार अटेम्प्ट करती है, यानी बार बार प्रयास करती है, और क्या है अलग अलग सॉल्यूशन सुझा पाती है, अल्टरनेटिव सॉल्यूशन निकालती है कि भैया यहाँ पैर मार लूँ, फुदक लूँ, ऊपर देख लूँ, पूरे जाल को हिला लूँ, क्या पता मुझे मिल जाए मछली। फिर लास्ट में क्या है वो सॉल्यूशन पे पहुंच जाती है, यानी लास्ट में करेक्ट सॉल्यूशन निकल के आ जाता है, जो वो चाहती है, जो उसका मन है कि ये बिल्ली मुझे मिल जाए, सॉरी वो मछली मुझे मिल जाए, तो वो मछली उसे लास्ट में मिल जाती है, ठीक है। तो इस चीज़ में क्या क्या इन्वॉल्व है जो उसने पूरा प्रोसेस किया। फर्स्ट क्या है कि उसने नंबर ऑफ अटेम्प्ट्स करे, बहुत सारे अटेम्प्ट करे, बहुत सारे प्रयास करे, ठीक है। उस प्रयास करती बार उसकी बहुत सारी गलतियां भी हुई, लेकिन बाद में क्या है, करेक्ट हो गई चीज़ें, ठीक है। बाद में क्या है, वो सीख गई। जैसे कि हम किसी पेपर को देते हैं तो ऐसा तो है नहीं कि हम सारे पेपर में पास ही होते हैं, कुछ में फेल भी होते हैं, लेकिन हम अटेम्प्ट कितने सारे दे रहे हैं। अब तक क्या है, अगर आप स्टार्टिंग से 12th से ही तैयारी कर रहे हैं तो आपने 8-10 एग्जाम दे ही दिए होंगे, तो आपने अटेम्प्ट बहुत सारे करे, तो आपने लर्निंग भी करी, आपने एरर भी करे, लेकिन क्या है, एक टाइम पे आके आपकी जॉब लग जाएगी तो आपका बिहेवियर क्या है, करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। मोटिवेशन, भाई उसके अंदर मोटिवेशन भी था क्योंकि उसका उद्देश्य सेट था कि ये मछली तुझे खानी है, उसे ये गोल अचीव करना था, तो क्या है, मोटिवेशन भी उसके दिमाग में था, ठीक है। एक्सप्लोरेशन, यानी उसने चीज़ों को एक्सप्लोर किया, चाहे वो रैंडम ही उसका पैर पड़ा, चाहे उसका पर्पस था, तो दोनों एक ही बात है कि उसका उद्देश्य भी यही था और रैंडमली उसका लीवर पे पैर पड़ गया और क्या है, लीवर प्रेस हो गया और वो खुल गया बॉक्स और उसे मछली मिल गई, ठीक है। और क्या है, रिवार्ड, यानी उसका जो करेक्ट रेस्पॉन्स है उसके बेस पे उसे रिवार्ड मिला, यानी वो मछली जो थी वो उसके करेक्ट रेस्पॉन्स का ही परिणाम था, रिवार्ड था, ठीक है। तो ये कुछ बात हुई, ये हमने पूरा थ्योरी में पढ़ा है कि उसने ट्राई भी किया और उसने एरर भी की, यानी उसने प्रयास भी किए और उसने त्रुटि भी की, तो प्रयास और त्रुटि का ये सिद्धांत हुआ, ठीक है। तो ये हुआ आज की बात। आज हमने थॉर्नडाइक की थ्योरी कंप्लीट कर ली है, हम इसके क्वेश्चंस भी करेंगे, फिर आगे हम नेक्स्ट थ्योरी करेंगे, पेवलोव की करेंगे, इस तरह से स्किनर की करेंगे, इनसाइट थ्योरी, गेस्टाल्ट की करेंगे, तो सारी थ्योरी हम कंप्लीट कर लेंगे। तो अगर आप चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर दें, अगर पुराने हैं सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो भी कर दें, बेल आइकन को ऑन रखें जिससे आपको नोटिफिकेशन आता रहे। वैसे तो क्लासेस डेली होती हैं, लेकिन अब संडे का ऑफ कर लिया था मैंने, ठीक है। तो अगर आप बीएड कर रहे हैं तो सेकंड चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, वहाँ भी आपको हेल्प होने वाली है, ठीक है। बाय बाय, टेक केयर, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और पढ़ते रहिए।